हेलो एवरीवन, सभी पशुधन सहायक भाइयों को मेरा राम राम नमस्कार। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, पशुधन सहायक की वैकेंसी आ चुकी है, उसका नोटिफिकेशन डल चुका है और आपका जून में एग्जाम होने वाला है दोस्तों। तो अपनी स्टडी को कंटिन्यू और अच्छे से और अच्छी इसको रफ्तार दें और अच्छा अपनी पशुधन सहायक की तैयारी को करने में लग जाइएगा मेरे दोस्तों। और हम भी हमारे LSA RAJASTHAN YouTube channel पर आपके लिए जल्दी से जल्दी और मोस्ट और मोस्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों का वीडियो लेकर के आते रहेंगे। जल्दी से जल्दी मैक्सिमम वीडियो आपके लिए लेकर के आने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो चलिएगा दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? anatomy के क्वेश्चन सोल्व करने वाले हैं दोस्तों। anatomy के मोस्ट और इंपोर्टेंट 400 से 500 क्वेश्चन सोल्व करेंगे हर सब्जेक्ट के, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन देखिएगा, सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तो दोस्तों शुतुरमुर्ग का अंडा जो होता है सबसे बड़ी कोशिका होती है, सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि कुबड़ में कौन सी कशेरुका होती है? कुबड़ में दोस्तों थोरेसिक कशेरुका होती है। कौन सी कुबड़ में? कुबड़ में कौन सी कशेरुका? थोरेसिक कशेरुका, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि ओरोइन ब्रोसा किसमें पाई जाती है? ओरोइन ब्रोसा किसमें पाई जाती है दोस्तों? बिच कुतिया के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ब्लड का परिवहन किसमें नहीं होता है? ब्लड का परिवहन किसमें नहीं होता है? एपिडर्मिस में ब्लड का परिवहन नहीं होता है। अगला क्वेश्चन, चेस्ट नट किसमें पाई जाती है? चेस्ट नट किसमें पाई जाती है दोस्तों? हॉर्स, घोड़े में चेस्ट नट आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि डेव क्लोज किसमें पाई जाती है? डेव क्लोज किसमें पाई जाती है? फैट लॉक में। किसमें? फैट लॉक के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पसी, पसीना कौन सी ग्रंथि से निकलता है? पसीना कौन सी ग्रंथि से निकलता है? स्वेद ग्रंथि से मेरे दोस्तों। कौन सी ग्रंथि से? स्वेद ग्रंथि से। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ब्रूनर ग्लेडेंस किसमें पाई जाती है? ब्रूनर, ब्रूनर ग्लेडेंस किसमें पाई जाती है? छोटी आंत के अंदर ब्रूनर ग्लेडेंस पाई जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, बड़ी आंत का पहला भाग कौन सा होता है? बड़ी आंत का पहला भाग सीकम होता है। अगला क्वेश्चन, हड्डी जिसमें खोखली कैविटी में हवा एकत्रित होती है, ऐसी हड्डी जिसमें खोखली कैविटी में हवा एकत्रित होती है तो उसे दोस्तों साइनस बोला जाता है। क्या? साइनस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि घोड़े के पैर में डिजिट की संख्या होती है, एक डिजिट होते हैं घोड़े के पैर में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पेल्विक हड्डी किस किस हड्डी के मध्य में बनता है? पेल्विक हड्डी किस किस हड्डी के मध्य में बनता है? इस्चियम व प्यूबिस के मध्य में, इस्चियम व प्यूबिस के मध्य में पेल्विक हड्डी बनती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्ते के कंकाल में कुल बोन की संख्या कितनी होती है? कुत्ते के कंकाल में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? दो सौ इक्यानवे, टू हंड्रेड नाइन्टी वन, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों कि पोजी स्टाइल नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? पोजी स्टाइल नामक हड्डी किसमें देखने को मिलेगी? पक्षी में, बर्ड्स में आपको पोजी स्टाइल नामक हड्डी देखने को मिलेगी मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि किस एनिमल में फिबुला अपूर्ण विकसित हड्डी होती है? काऊ, गाय के अंदर जो फिबुला अपूर्ण विकसित हड्डी आपको देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन, कोरोकोइड प्रोसेस स्केपुला में कौन से जानवर में पाई जाती है? कोरोकोइड प्रोसेस स्केपुला में कौन से जानवर में देखने को मिलेगी दोस्तों आपको? फाउल, मुर्गे के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्न में से कौन सी अगले पैर की हड्डी नहीं होती है? निम्न में से कौन सी अगले पैर की हड्डी नहीं होती है दोस्तों? फीमर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हॉर्स में सेकंड व फोर्थ डिजिट का अवशेषी होना क्या कहलाता है दोस्तों? एरोगेट, एरोगेट, अर्गोगेट, ठीक है। अगला क्वेश्चन, फर्स्ट डिजिट का अवशेषी होना क्या कहलाएगा? चेस्ट नट, क्या कहलाएगा? चेस्ट नट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि किसका अंडाशय अंगूर के गुच्छे के समान आकृति का होता है? किसका जो अंडाशय होता है अंगूर के गुच्छे के समान होता है दोस्तों? फाउल मुर्गे का अंडाशय अंगूर के गुच्छे के समान होता है। अगला क्वेश्चन, ओवेरियन वसा उपस्थित होता है, ओवेरियन वसा उपस्थित होता है तो दोस्तों यह बिचकुतिया के अंदर उपस्थित होता है। अगला क्वेश्चन, कार्नुबुल प्रोसेस होता है, कार्नुबुल प्रोसेस उपस्थित नहीं होता है तो दोस्तों यह हॉर्स के अंदर अनुपस्थित होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कौन सा एनिमल जो नाक से उल्टी करता है लेकिन सांस नहीं लेता? कौन सा एनिमल जो नाक से उल्टी करता है लेकिन नाक से सांस नहीं लेता है? घोड़ा मेरे दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पेयर्स पेचेस उपस्थित होते हैं, पेयर्स पेचेस किस में उपस्थित होते हैं? इलियम के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, लाइसोसोम का निर्माण किसके द्वारा होता है? गोल्जी काय के द्वारा। पानी में डूबता नहीं है, पानी में क्या नहीं डूबता है? लंग, फेफड़े, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कौन सी ग्रंथि खरगोश में उपस्थित होती है? तो दोस्तों खरगोश के अंदर पैरोटिड, मैंडिबुलर और जाइगोमेटिक सभी उपस्थित होती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बर्ड्स में गुदा कहते हैं, जो बर्ड्स होते हैं उनमें गुदा एनस को क्या कहते हैं? तो दोस्तों बोला जाता है वेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक नोट देखिएगा, क्लोइका बर्ड्स में पाचन तंत्र, पाचन मूत्र जनन तंत्र को एक जगह ही खोलता है। जो क्लोइका होता है बर्ड्स में पाचन मूत्र और जनन तंत्र को एक जगह खोलता है, कॉमन ओपनिंग पार्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि कौन सा हार्मोन वर्कक से स्रावित होता है? कौन सा हार्मोन ऐसा है जो वर्कक से स्रावित होता है? रेनिन हार्मोन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि हॉर्स में मैनस को कहते हैं, हॉर्स में मैनस को क्या कहते हैं? डिजिट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जुगाली की आरंभ कहाँ से होती है? रेटिकुलम से मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन, फाउल की ह्यूमरस अस्थि होती है। फाउल की ह्यूमरस अस्थि पेन्यूमेटिक बोन होती है। मुर्गे की ह्यूमरस अस्थि पेन्यूमेटिक बोन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कुबड़ में कौन सी कशेरुका उपस्थित होती है? कुबड़ में दोस्तों थोरेसिक कशेरुका उपस्थित होती है। अगला क्वेश्चन, कौन सी गतिशील अस्थि होती है? चलायमान अस्थि कौन सी होती है? मैंडिबल, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मादा गाय में ओवरी की संख्या होती है। मादा गाय में ओवरी की संख्या मेरे दोस्तों दो होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, फाउल में अंतिम थर्ड पूंछ कशेरुका में एक पिरामिड जैसी आकृति का निर्माण होता है, उसे क्या बोला जाएगा? पाइगो स्टाइल, पाइगो स्टाइल मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि मैंडिबल बोन होती है। मैंडिबल बोन होती है मेरे दोस्तों निचला जबड़ा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मेल की त्वचा में फीमेल की तुलना, मेल की त्वचा में फीमेल की तुलना मोटी होती है, कैसी होती है? मोटी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्रेब्स चक्कर संपन्न होता है। क्रेब्स चक्कर दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर संपन्न होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, जुगाली से पूर्व मुंह में पुनः भोजन को लाना कहलाता है कड, क्या कहलाएगा? कड, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पटेला बोन जुड़ी हुई होती है। पटेला बोन किससे जुड़ी हुई होती है? फीमर के साथ में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, फीमर टीबिया पटेला के बीच बनने वाला जोड़ कौन सा होता है? स्टिफल जोड़। टी, फीमर टीबिया व पटेला के बीच में जो जोड़ बनता है उसे स्टिफल जॉइंट बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ऊंट के डायफ्राम में कौन सी हड्डी अंगीय हड्डी है? ऊंट के डायफ्राम में कौन सी हड्डी होती है जो अंगीय हड्डी के रूप में जानी जाती है दोस्तों? ओस्फ्रेनिक, ओस्फ्रेनिक, ओस्पेनिस किसमें पाई जाती है? कुत्ते के अंदर, ठीक है। ओस्कार्डियोसिस या हृदय में पाई जाने वाली हड्डी हो गई। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एनिमल में जीभ किसके प्रेंसिव अंग होता है? ऐसा कौन सा जानवर है जिसमें जीभ प्रीहेंसिव अंग होता है दोस्तों? तो आंसर होगा आपका सिर्फ भेड़ के अंदर जो जीभ होती है प्रीहेंसिव अंग होती है, किसी चीज को उठाने का कार्य करती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, घोड़े में केनाइन, घोड़ी में केनाइन दांत कितने होते हैं? घोड़ी के अंदर केनाइन दांतों की संख्या आपको बतानी है दोस्तों वन अपॉन वन, ठीक है। अगला क्वेश्चन, गिजार्ड किसमें पाया जाता है? गिजार्ड दोस्तों मुर्गे में पाया जाता है, किसमें? मुर्गे के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सुप्रा स्पाइनस प्रोसेस कौन सी कशेरुका में पूर्ण रूप से विकसित होता है? तो दोस्तों यह वक्षीय कशेरुकाओं में पूर्ण रूप से विकसित होता है, किसमें? वक्षीय कशेरुकाओं में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, फ्रॉग किस एनिमल के खुर में पाया जाता है? तो दोस्तों यह हॉर्स के खुर में पाया जाता है।
अगला क्वेश्चन, सींग कौन सी हड्डी का प्रोसेस होता है? तो दोस्तों यह फ्रंटल बोन का प्रोसेस होता है, जो सींग होते हैं फ्रंटल बोन का प्रोसेस होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, ओलिक्रेनिन प्रोसेस हड्डी का भाग होता है। तो दोस्तों यह अल्ना हड्डी का प्रोसेस होता है, अल्नी हड्डी का भाग होता है। अगला क्वेश्चन, सबसे बड़ी व भारी हड्डी कौन सी है? सबसे बड़ी व भारी हड्डी दोस्तों फीमर होती है। अगला क्वेश्चन, गोल्जी काय का निर्माण होता है? तो मेरे दोस्तों गोल्जी काय का निर्माण अंतःपर्दवी जालिका ईआर में होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, बाह्यकरण किस प्रकार की कार्टिलेज है? बाह्यकरण मेरे दोस्तों इलास्टिक कार्टिलेज का प्रकार होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बैल में रूडिमेंट्री हड्डी किस में पाई जाती है? तो दोस्तों यह फिबुला के अंदर पाई जाती है बैल में रूडिमेंट्री हड्डी, ठीक है। और रूडिमेंट्री का अर्थ होता है अवशेषी हड्डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यानी कि आपका क्वेश्चन क्या है, हिंदी में पूछ ले तो बैल में अवशेषी हड्डी किसमें पाई जाती है? फिबुला के अंदर मेरे दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हॉर्स में कार्पल हड्डी की संख्या होती है। हॉर्स में कार्पल हड्डी की संख्या सात होती है, कितनी? सेवन, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कुत्ते की स्कैपुला का सुप्रा स्पाइनस व इंफ्रा स्पाइनस का अनुपात कितना होता है? कुत्ते में स्कैपुला का सुप्रा स्पाइनस व इंफ्रा स्पाइनस का अनुपात कितना होता है मेरे दोस्तों? एक अनुपात एक इसका अनुपात होगा, एक अनुपात एक, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि अल्ना हड्डी, अगला क्वेश्चन क्या है, अल्ना हड्डी का ऊपरी हिस्सा जो नुकीला होता है उसे क्या बोला जाता है? तो दोस्तों उसे एक्रोनियन प्रोसेस बोला जाएगा, एक्रोनियन प्रोसेस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि घोड़े में कार्पल हड्डी की संख्या होती है। घोड़े में मेरे दोस्तों कार्पल हड्डी की संख्या कितनी होती है? सात, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एब्डोमिनल कैविटी की परत को कहते हैं। एब्डोमिनल कैविटी की परत को क्या बोला जाता है? पेरिटोनियम। क्या बोला जाएगा एब्डोमिनल कैविटी की परत को? पेरिटोनियम, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मेलेनिन वर्णक का निर्माण कौन सी कशेरुका कोशिकाओं से होता है? मेलेनिन वर्णक का निर्माण कौन सी कोशिकाओं से होता है मेरे दोस्तों? मेलेनोसाइट कोशिकाओं के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, स्पूर पाया जाता है। स्पूर किसके अंदर पाया जाता है दोस्तों? नर मुर्गे के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, कार्पोमेटाकार्पस हड्डी किसमें पाई जाती है? तो दोस्तों यह हड्डी मुर्गे के अंदर पाई जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, बोमेन कैप्सूल होता है। अगला क्वेश्चन क्या है? बोमेन कैप्सूल होता है। तो दोस्तों यह किडनी में होता है, ठीक है। किसमें? बोमेन कैप्सूल किडनी के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि इंटरनल ओस व एक्सटर्नल ओस किस अंग का भाग होते हैं? तो दोस्तों ये दोनों सर्विक्स के भाग होते हैं, किसके? सर्विक्स के, ठीक है।
तैरता हुआ वर्कक कौन सा होता है? तैरता हुआ वर्कक मेरे दोस्तों बायां वर्कक तैरता हुआ वर्कक होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, घोड़ी में स्तन ग्रंथियां कितने पेयर होते हैं? यानी घोड़ी में स्तन ग्रंथियों की कितनी जोड़ी होती है मेरे दोस्तों? आंसर होगा एक पेयर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मेयर में गर्भाशय की संरचना होती है। मेयर में गर्भाशय की संरचना होती है टी आकार की। कैसे आकार की? टी आकार की, ठीक है। बीच में गर्भाशय की संरचना क्रमशः वी आकार की, गाय में वाई आकार की होती है, ठीक है। कुतिया में पूछ ले वी आकार की, गाय में पूछ ले वाई आकार की, और मेयर में होती है टी आकार की मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि वर्कक में बोमन संपुट व ग्लोमेरुलस दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं मेरे दोस्तों? मेल पीगी कोश। मेल पीगी कोश कौन कौन से मिलकर के बनाएंगे? बोमन संपुट और ग्लोमेरुलस, ठीक है। वर्कक के अंदर मेल पिगी कोश बनाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्ते में स्टर्नम सेगमेंट कितने होते हैं? कुत्ते में स्टर्नम सेगमेंट की संख्या होती है आठ मेरे दोस्तों, ठीक है। कैटल और हॉर्स के अंदर सात और सुअर के अंदर छह होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कौन सी मांसपेशी की आकृति गुंबदनुमा होती है? तो दोस्तों डायफ्राम की जो मांसपेशी की आकृति होती है यह गुंबदनुमा होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि फैटलॉक जोड़ किसके मध्य में बनता है? तो दोस्तों यह मेटाकार्पल और फर्स्ट फ्लेंजेस के मध्य में बनता है फैटलॉक जॉइंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शोल्डर जॉइंट कौन सी अस्थि से मिलकर के बनता है? तो दोस्तों यह स्केपुला और ह्यूमरस से मिलकर के बनता है शोल्डर जॉइंट। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्रोप मुर्गे के किस भाग का हिस्सा है? क्रोप जो होता है मुर्गे के किस भाग का हिस्सा होता है मेरे दोस्तों? पाचन तंत्र का मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि विभिन्न एनिमल में दांतों का सूत्र सही नहीं है। तो दोस्तों आपका जो इसमें गलत आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सुप्रास्पाइनस हड्डी उपस्थित होती है। तो दोस्तों यह स्केपुला के अंदर उपस्थित होती है, किसके अंदर? स्केपुला के अंदर मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि कैटल बफेलो में कार्पल हड्डी की संख्या कितनी होती है? गाय एवं भैंस में कार्पल हड्डी की संख्या कितनी होती है? छह होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ह्यूमरस व रेडियस अल्ना के बीच बनने वाला जोड़ कौन सा होता है? तो दोस्तों इनके मध्य में केनी जॉइंट बनेगा, केनाई जॉइंट, ठीक है। और सिग्मोइड, अगला क्वेश्चन क्या है? सिग्मोइड फ्लेक्सर अनु उपस्थित नहीं होता, सिग्मोइड फ्लेक्सर अनुपस्थित नहीं होता है। तो दोस्तों जो सिग्मोइड फ्लेक्सर होता है एक तो आपको घोड़े और सो दोनों के अंदर अनुपस्थित नहीं होता है, आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सिग्मोइड फ्लेक्सर का आकार एस आकार का होता है मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन, फीमर बोन किस प्रकार की है? तो दोस्तों ये फीमर बोन होती है, यह है एक तरीके की शॉर्ट बोन होती है। किस प्रकार की? शॉर्ट बोन। वो सॉरी दोस्तों, जो फीमर बोन होगी आपकी लॉन्ग बोन होगी, सबसे बड़ी हड्डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सिस्मोइड अस्थि अनुपस्थित होती है। सिस्मोइड अस्थि किसमें अनुपस्थित होगी मेरे दोस्तों? फाउल, मुर्गे के अंदर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, छोटी अस्थि के उदाहरण हैं। छोटी अस्थि के आपको उदाहरण बताने हैं, कार्पल्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन, चपटी अस्थि का उदाहरण, चपटी अस्थि का उदाहरण दोस्तों स्केपुला जो हड्डी होती है, चपटी हड्डी होती है मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि काऊ गाय की लार का पीएच मान होता है 8.2 तक। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मुर्गे के आमाशय को कितने भागों में विभाजित किया गया? दो भागों में। कितने भागों में? दो दो भागों में। मुर्गे के आमाशय को कितने भागों में विभाजित किया गया? दो भागों में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, शुक्राणु को पोषण प्रदान करने वाली कोशिका कौन सी होती है? सर्टोली कोशिकाएं शुक्राणु को पोषण प्रदान करती है मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन, टीथ के सॉकेट के मध्य बनने वाला जोड़ कौन सा होता है? दांतों के सॉकेट के मध्य में बनने वाला जोड़ कौन सा होगा? गोम्फोफोसिस जॉइंट, गोम्फोफोसिस जोड़। ठीक है, अगला क्वेश्चन, यूरेथ्रिल प्रोसेस पाई जाती है। यूरेथ्रिल प्रोसेस किसमें पाई जाती है मेरे दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी, बोर के अंदर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, ट्राइकप्सिड वाल्व किसमें उपस्थित होते हैं? त्रिवलनीय कपाट किसमें उपस्थित होते हैं? दाएं आलिंद के अंदर मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है? रेडियस व अल्ना कौन सी अवस्था में उपस्थित हैं? रेडियस एवं अल्ना कौन सी अवस्था में उपस्थित होती हैं? डॉग के अंदर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सत्य आमाशय कहलाता है। सत्य आमाशय कौन सा कहलाता है? एबोमेज्म। ठीक है, अगला क्वेश्चन, यकृत में गैल ब्लैडर उपस्थित नहीं होता है। यकृत में गैल ब्लैडर अनुपस्थित नहीं होता है घोड़े के अंदर, हॉर्स के अंदर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, ग्लैंड ग्लैंडिबुलर किसका भाग है? ग्लैंडुलर अगला क्वेश्चन क्या है? ग्लैंडुलर किसका भाग होता है? तो दोस्तों आपका आंसर होगा प्रोवेंट्रिकुलस का, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि फैल्स, अगला क्वेश्चन क्या है कि फैल्स कहा जाता है, फैल्स किसको कहा जाता है? फाउल का सिसन को फैल्स बोला जाता है, फाउल मुर्गे के सिसन को, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, रेड पल्प व व्हाइट पल्प किसमें पाया जाता है? रेड पल्प व व्हाइट पल्प किसमें पाया जाता है दोस्तों? पलिया के अंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि बुल की अस्थि में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित संगठन कौन सा होता है? बुल में, बुल की अस्थि में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित संगठन कौन सा होता है मेरे दोस्तों? कैल्शियम फास्फेट का, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्लाविकल पूर्ण रूप से किसमें विकसित होता है? फाउल मुर्गे के अंदर मेरे दोस्तों। अगला क्वेश्चन, कंकाल तंत्र की सबसे मजबूत अस्थि कौन सी होती है? पेरिटोरियस टेम्पोरल, पेरिटोरियस टेम्पोरल, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पिछले पैर की हड्डियां हैं, पिछले पैर की हड्डियां कौन सी है मेरे दोस्तों? हिप बोन, मेटाटार्सल, फीमर, ये सभी पिछले पैर की हड्डियां होती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस एनिमल के सींग खोखले नहीं होते हैं? किस एनिमल के सींग दोस्तों खोखले नहीं होते हैं? गोट, बकरी के सींग, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ब्रोनकाई आर्टरी कौन से अंग को रक्त की आपूर्ति करती है? ब्रोनकाई आर्टरी कौन से अंग को रक्त की आपूर्ति करती है दोस्तों? फेफड़ों को, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुत्ते के यकृत में कोष्ठ की संख्या होती है, कुत्ते के यकृत में मेरे दोस्तों कोष्ठ की संख्या कितनी होती है? फाइव, पांच होते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा है, क्लास अच्छा लगा है तो सभी पशुधन सहायक भाइयों के पास में एक बार शेयर जरूर कर दे। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद। मिलते हैं अगली नेक्स्ट क्लास में।